आप ही की तरह मेरे मन में भी ये सवाल था कि भूत प्रेत होते हैं या नहीं। इसको लेकर के मैंने बहुत खोजबीन की तो तीन प्रामाणिक पुस्तकों से मैंने ये वीडियो बनाने के लिए सामग्री ली है। उसमें पहली है मेजदा, जिसे परमहंस योगानंद जी के भाई सनंदलाल घोष ने लिखी है। दूसरी पुस्तक है तुलसीदास जी कृत रामचरितमानस और तीसरी पुस्तक है हनुमान चालीसा। तो सबसे पहले इस रोचक घटना पर केंद्रित करते हैं और इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे सनंदलाल घोष जी के उनको किसी प्रेत ने पकड़ा और कैसे वो उनके शरीर से बाहर आया। तो इसके बाद फिर हनुमान चालीसा में क्या लिखा है और रामचरितमानस में गोस्वामी तुलसीदास जी ने क्या लिखा है। तो आइए चलते हैं और इस अत्यंत रोचक वीडियो को में आगे बढ़ते हैं। नमस्कार, मैं हूं Vinay Bihari Singh. मेरे YouTube चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत। पुस्तक मेजदा के लेखक श्री सनंदलाल घोष महान योगी परमहंस योगानंद जी के भाई थे। उन्होंने इस पुस्तक मेजदा में लिखा है, मेजदा यानी मझले भाई को बांग्ला में मेजदा कहते हैं। तो मेजदा आध्यात्मिकता के साथ प्रयोग कर रहे थे। वे मृत व्यक्तियों की आत्माओं से संपर्क करने के लिए मुझे माध्यम बनाते थे। एक अवसर पर एक आत्मा ने मेरे निष्क्रिय मन और शरीर पर अधिकार कर लिया और वह अपने नए प्राप्त निवास का त्याग करने के लिए इच्छुक नहीं थी। यानी सनंदलाल घोष के ऊपर वो सवार हो गई उस और वो छोड़ना नहीं चाहती थी उनको। तो उसने कहा, यानी जिस मृत आत्मा ने सनंदलाल घोष के ऊपर जो आ गई थी, पकड़ लिया था सनंदलाल घोष को, उसने कहा कि कलकत्ता में टाला पुल के पास उसकी हत्या कर दी गई थी और उसे दूसरे भौतिक शरीर की नितांत इच्छा थी। वह मेरे शरीर यानी सनंदलाल घोष के शरीर में रहने के लिए दृढ़ संकल्प थी, छोड़ना ही नहीं चाहती थी सनंदलाल घोष को। मेजदा ने यानी परमहंस योगानंद जी ने मेरे शरीर से अनचाही आत्मा को निकालने का असफल प्रयास किया। अंत में उन्होंने लाहिड़ी महाशय के पवित्र चित्र को लिया, जो कि हमारे माता-पिता को उन महान गुरु ने दिया था, और आवारा आत्मा को धमकी दी, अभी छोड़ो, तुरंत चले जाओ, अन्यथा मैं तुम्हें इस पवित्र स्मृति चिन्ह के साथ स्पर्श करूंगा। यानी परमहंस योगानंद जी ने उनको धमकाया, उस भूत, उस प्रेत को कहा कि जो हमारे भाई को को छोड़ो, नहीं तो मैं तुम्हें इस पर लाहिड़ी महाशय के चित्र से छू दूँगा। मेजदा ने इसे दो या तीन बार दोहराया, अनिच्छापूर्वक, यानी न चाहते हुए भी अपवित्र आत्मा ने मेरे शरीर को छोड़कर चली गई। तो ये एक है। सनन्ना घोष ने लिखा है कि मेजदा मुझे माध्यम बनाकर सूक्ष्म जगत में हमारी माँ से भी बात करने में सक्षम थे। उनकी माँ का निधन हो गया था, लेकिन उनसे भी वो बात कर सकते थे। अगला हम देखते हैं तो रामचरित मानस में बालकांड में लिखा है तुलसी, गोस्वामी तुलसीदास ने, देव दनुज नर नाग खग प्रेत पितर गंधर्व बंदौ किन्नर रजनीचर कृपा करहूं अब सर्व। इसमें प्रेत का को भी वो प्रणाम कर रहे हैं। तो यहाँ भी प्रेतों का अस्तित्व सिद्ध हो गया। और हनुमान चालीसा में, हनुमान चालीसा में लिखा है, भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। भूत पिशाच निकट नहीं आवे, यानी भूत पिशाच के अस्तित्व का गोस्वामी तुलसीदास ने हनुमान चालीसा में अस्तित्व स्वीकार किया है। अब दूसरे धर्मों में चलते हैं। बाइबिल में देखें, बाइबिल में क्या लिखा है। बाइबिल में ये मैं आपको इसका मैंने फोटो लिया है, वो दिखा रहा हूँ। लिखा है, then was brought unto him one possessed with the devil, possessed with the devil, यानी भूत प्रेतों से पोजेस्ड था, भूतों ने उन्हें पकड़ा था। तो ये था। एक उसी इसी बाइबिल में एक जगह ये भी वर्णन है कि जीसस क्राइस्ट ने अपने किसी पीड़ित आए, उनके पास कोई पीड़ित आए हो, उसके ऊपर से प्रेत को हटाया। तो वहाँ भी अन्य धर्म ग्रंथों में, हिंदू धर्म के अलावा अन्य धर्म ग्रंथों में भी प्रेत के अस्तित्व को, भूत के अस्तित्व को स्वीकार किया गया है। लेकिन एक बहुत अच्छी बात क्या है कि ये भी कहा गया है कि जो लोग ईश्वर में भक्त, ईश्वर के भक्त हैं, सदा ईश्वर का नाम पुकारते रहते हैं, उनको कोई भी भूत प्रेत या निगेटिव ताकत छू नहीं सकती है, भाग जाएगी। तो ये एक बहुत अच्छी बात कही गई है। अपनी ओर से कुछ नहीं कहा कह रहा हूं, जो लिखा है उसको प्रमाण सहित आपको बस दिखा रहा हूं। और ये भी कई उदाहरणों में मिलता है कि हनुमान चालीसा का पाठ करने से अगर कोई निगेटिव ताकत, भूत, प्रेत, पिशाच इत्यादि है तो वो भाग जाता है। जो हनुमान चालीसा पढ़ने वाले लोग हैं उनके पास से दूर भाग जाता है। तो ये सब चीज़ें हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि आप विश्वासी कीजिए या ये क्या है, मुझे जो दिखा वो मैंने आपको बता दिया, जस का तस। नमस्कार।